जोतिश के जानकरों के अनुसार ग्रहनक्षत्रों की लगातार बदलती स्थिती मनुष्य के जीवन पर तरटर के प्रबाव डालती है अगर ग्रहों की स्थिती व्यक्ति की राशी में ठीक है तो इसकी वज़े से मनुष्य को हर सुख सुविदाय मिलती है और जीवन की सभी परिशानियां दूर होती हैं परंतो ग्रहों की स्तिती ठीकना होने के कारण जीवन कठिनाय पुर्वक व्यतित होता है जोती शास्तर के अनुसार आज हम आपको कुम्बर राशी के बारे में बताने वाले हैं आप अभी खुद पर संदेह कर सकते हैं अपने मन और दिल की जांच करें घर के मामलों से निपटने के लिए समय निकालें बले ही यह आपकी योजनाओं को धिमा कर रहे हो या उसमें बादा पहुंचा रहे हो स्तीर प्राकुरूतिक सेटिंग्स में शांती की तलाश करें अपनी प्रतिष्टा और सामाजिक स्तिती को लेकर आप चिंतित हो सकते हैं आप में से कुछ अपनी कड़ी मेहनत से मिले फल का अनंद लेंगे तो दुसरे अपने नए लक्ष और महत्व कांग्शोंग पर ध्यान केंद्रित करेंगे अगर सफल होने का इरादा पका और प्रर्याप्त मजबुति के साथ हो तो असफलता कभी नजदिक नहीं फटकेगी आखिर कुंबर राशी वाले लोग भाके शाली कैसे साबित होंगे साथी इने कौनसे कारे में फायदा होने वाला है और इनकी जीवन शाली कैसे रहने वाली है यह सभी बाती जो कि आज की सुड़े में बताने वाले है तो इस वीडियो को अब भी लाइक करें दोस्तों के संग शेर करें और अगर बजरंग बली जी का शुरुआ चाहते हो तो कमेंड में जै बजरंग बली जी लिखना ना भूले साथी हमारे चानल ट्रेनिंग राशीपल को सब्सक्राइब जरू करें तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं सबसे पहले बात करते हैं कि आपका सामने राशीपल किस तरह से रहने वाला है उसके बारे में मरमत को अभी टाला नहीं जा सकता यह समय खिडकियों, कारों आधिकों सुदाने के लिए धन खर्चक करने का है सहकर्मे और भाई बहन आपके जीवन में खास भूमी का निवाएंगे जिससे आपको नेटवर्किंग के आउसर मिलेंगे उन लोगों के संपर्क में रहे जो अभी सबसे महतोपुर्ण है अपने अस्तित्व का अर्थ जानने के लिए आप उस्तुख हो सकते हैं उन कारणों को दूर करे जिनके कई आपकी समस्याओं का समधान नहीं होता एक यात्रा या यात्रा की योजना का भी योग है जिसने समय को अपने वश में कर लिया उसकी जीत को भगवान भी हार में नहीं बदल सकते दोस्तों ध्यान में रखने वाली बातों के बारे में अगर बात करें तो आचानक आपको किसी विपरित परस्तिती का सामना करना पड़ सकता है बहतर होगा आप खुद को इसके लिए मांसिक रूप से तयार रखे साती आपको धहरे से काम लेने की भी सलाह दी जाती है कामकाज में एकागरता बनाए रखने का प्रयास करे जरा सी लापरवाही आपके लिए बड़ी मुश्किल खड़ी कर सकती है अगर आप व्यापर करते हैं और अपना कारोबार आगे बढ़ाने की योजना बना रहे हैं तो आपको जल्दबाजी से बचने की जरूत है पैसों की स्थिती संतोजनेग रहेगी आप बचत पर अधिक ध्यान दे पाएंगे पारिवारिक जीवन में स्थिती अनुकुल रहेगी घर के सदेस्यों के साथ रिस्ते में तालमिल बना रहेगा जहां तक बात आपके स्वास्तिकी हैं तो आपकी ठकान कुछ बढ़ सकती हैं दोस्तो धनराशिपल की बात करें तो अपने उत्पादों और सेवाओं के विग्यापन या प्रचार के लिए नए अवसरों का सदुप्यों करें गरेलों मामलों जैसी की तूटी हुई खिड़कियां या खरब बिजली के उपकरन ठीक करने के लिए भी समय निकालें संगेत, नुरुत्य, फोटोग्राफी आपको उस्ताह और खुशी प्रदान कर सकते हैं थोड़ी सी मेहनत करने से सपलता आपके कदम चुमेगी खुद पर ध्यान केंद्रित करें और इसे समय ब्रहमित ना हो नेतिकता से संबंदित मुद्दे आपका ध्यार अकरशित कर सकते हैं एक यात्रा या ट्रीप की योजना भी आपके कारण में हैं जो भी आप चाहते हैं उन्हें नोट करें और उसके बाद उसे पाने के लिए पूरी दिल से जुट जाए आप कभी भी निराश नहीं होंगे अगर हम करियर राशिपल की बात करें तो आपकी रचनात्मक सोच से व्यावसाइक शेतर में आपको काम करने के बहुत से मौकी मिलेंगे आप में से कुछ लोगों को आपकी मेहनत के लिए एक अलग पहचैन भी मिल सकती है अपने करियर को उंचाएं पर ले जाने के लिए आपको अपनी सकारत्मक सोच का सहारा लेना चाहिए दोस्तो लव राशिपल की बात करें तो सहस आपकी सफलता की कुणजी है प्यार के इजहार के लिए पत्र या इमेल का सहारा ले सकते हैं अगर रिस्ता नया है तो उसे अत्रिक्त समय दे यह एक्ष्ट्रा समय आपके लिए जादू की तलह काम करेगा और हो सकता है कि आप इस दवरान नया इतिहास लिखे खुद पर ध्यान देने के लिए दिन सर्वसरिष्ट है लोग आपको प्रभावित करना चाते हैं और इसके लिए वो अलग-अलग तरीकों से आपको लुभाएंगे जिन्दगी के इस दवर का मज़ा ले और इन खासक्षणों में अपनी दिल के सबसे करीबी को ना भूले हो सकता है कि आपकी किसी से भहस हो जाएं इसलिए साउधान रहे दोस्तो स्वासराशिपल के बात करें तो आप जाने अंजाने में खुद को चोंट पहुंचा सकते हैं आप अपने हर काम को बहत साउधानी और सतरकता से करें अपने आसपास की जानकरी रखे ध्यान रही कि यात्रा करते समय आपको दुसरों की लापरवाही से नुक्सन हो सकता है यातायात कि सभी निमों का पालंकर रफ्तार को धिमी रखे और बहत साउधानी से वहां चलाए बास्द में पच्छतानी से अच्छा होगा कि आप पहले ही साउधान रहे दोस्तों यहती कुंबराशी के बारे में अब बात करते हैं घर के मुख्य दर्वाजी की दिशा तई करेगी आपकी खुशिया जाने किस तरहर डालता है प्रबाव जब भी कोई नया घर बनवाने का विचार करता है तो सबसे पहे वास्तों की जानकरी प्राप्त करता है ताकि घर में खुशिया बनी रहे ऐसे में घर के मुख्य दर्वाजी की दिशा बहुत ही माइने रखती है जिसके माध्यम से घर में सकारत्मक्ता और नकारत्मक्ता का अगमन होता है ऐसे में घर के मुख्य दर्वाजी की दिशा ही वास्तु संगत नहीं होगी तो इसका असर आपके घर की खुश्यों को भी प्रभावित करेगा आज इस वीडियो में हम आपको घर के मुख्य दर्वाजी की दिशा से जुड़ी वास्तु जानकारी लेकर आए हैं तो आईए जानते हैं इसके बारे में पहला है पूर्व दिशा का दर्वाजा अगर आपका मुख्य दर्वाजा पूर्व दिशा में है तो यह सबसे शुबा मना जाता है व्यावारिक दुर्ष्टी से इस दिशा में मुख्य द्वार होना यानि कि मुख्य दर्वाज़ का होना सबसे अच्छा माना जाता है इस दिशा में सूर्य उखता है तो इस दिशा में मुख्य दर्वाज़ होने से आपके घर में सूर्य का पर्यापत प्रकाश आता है वही यह दिशा अध्यात्मिक दुर्ष्टी से भी बहुत खास मानी जाती है वास्तु के हिसाब से इस दिशा में दर्वाजा होना सबसे अच्छा माना जाता है अगला है पच्चिन दिशा में मुख्य दर्वाजा का होना आपके मकान या मुख्य दर्वाजा यदि पच्चिन दिशा में होता है तो यह बेहद शुब फल देने वाला होता है ऐसे लोग जिन्दगी में तरकी थोड़ा धीरे करते हैं लेकिन उनकी सफलता स्ताई होती है ऐसे लोगों को कभी खत्रा नहीं होता है अगला है उत्तर दिशा में मुख्य दर्वाजा का होना वास्तु में उत्तर दिशा को द्योग की दिशा मानी जाती है इस दिशा को वास्तु के हिसाब से सबसे शुब माना जाता है इस दिशा में आपके घर के मुख्य दर्वाजा का होना सबसे उत्तर माना जाता है द्वी शंचे नद्यक की चाहरं आते हैं और आकडिए गर का मीच्य दर्वाज़ा गर का मुछ्य दर्वाज़ा राजी में बेहरी शूब माना जाता है यह द्वी दीशा मानी जाती है इस देखbor मुख्य-दर्वाज़ा बनाने से घर का मालिक भी दुखी रहता है और उसमें रहने वाली सभी महलाई भी दुखी रहती हैं यहां तक कि ऐसे घर में रहने वाले लोगों पर मौत का साया मन रहता है या फिर कई बार मौत के मुह से बाहर निकलाते हैं इस दिशा से घर में पित्रों का अगमन होता है इसलिए इस दिशा को अशुब दिशा माना जाता है और इस दिशा का मुख के द्वार कतई अच्छन नहीं माना जाता तो दोस्तो यह थी घर के मुख के दरवाजे के दिशा के अनुसार फाइदे और नुकसान तो दोस्तो आज की सुड़ो में बस इतना ही वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो एक लाइक जरू करेगा साथ हमारे चैनल ट्रेंडिंग राशिपल को सब्सक्राइब करेगा क्योंकि इस चैनल पर आपको इसी तरके राशिपल रिलेटर वीडियोज और नौलेजबल वीडियोज देखने को मिलेगी तो दूस्तो अब भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेगा